Good morning दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है अमरसक्ती के वारे में अमरसक्ती के सारे बेनेफिट और इसमें कौन कौन से पोसकतर तो मिलाएगे साथ ही इसके सेवन से हमारी बॉडी में क्या-क्या फाइदे होते हैं उसी के बारे में बात करेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चानल पर नए हैं तो प्लीज जागे चैनल को सब्सक्राइब करें लेकिन इसके बाब जूद उनको कभी भी इसका परवानेंट इलाज नहीं मिल पाया होगा इसलिए हम आपके लिए लाए हैं मोदी केर का एक खास प्रोड़क्ट अमरसक्ति यदि आप अपने सरीर को तंदुरस रखना चाहते तो आपको अपने डाजेस्टिक सिस्टम को अच्छा रखना होगा किसी कारण बस यदि आपका पाचंतंत खराब हो जाए तो बहुत सारी भीमारियों को सामना करना पड़ सकता है पाचंतंत के इस खराबी को दूर करने के लिए मार्केड में कई तरह के प्रोड़क्ट उपलब दाए लेकिन जो बात आपको अमरसक्ति में मिलेगी वो कहीं और नहीं ऐसा इस लिए क्योंकि यह आपके पाचंतंत को ठीक करने के साथ आपके सरीर को स्वस्त रखने में भी मदद करता है इसमें कपूर होता है जो एंटी अक्सिडेंट का बैतरींस रोता है जो कई अन्य बिमारियों को ठीक करने में लाबकारी होता है कपूर डाइजेस्टिव सिस्टम को बहतर बनाकर इसके कामकाज को अन्कूल बनाता है साथ ही पाचन रस और एंजाइम के स्टाव को भी बढ़ाता है जो डाइजेस्टिव की प्रिगरियां में सुधार करने के लिए आवस्ट है यह गैस को बनने से रोखता है साथ ही इसके जड़ी अन्य समस्चाओं जैसे डाइरिया, गैस्ट्रो इंटेक्टाइजिस के लिए रामबाण है रग्ट संधार को सधारने में कपूर की महत्पूर भूमिका रहती है यह डिटाक्सिफिकेशन के लिए भी लाबदाएगा है इसमें अजवाइन है जो पेड़ की समस्चाओं के लिए रामबाण है इसका सेवन करने से पेड़ दर्ध, गैस, खटी डिकार, उल्टी, एसीडीटी में रहाद मिलती है अजवाइन वेट लॉस करने में भी काफी मदद करता है अजवाइन का पानी पीने से सरीर की मेटाबोलिजम दर बढ़ती है जिससे सैड कम होता है, ये गटिया रोग में भी रहाद दिलाता है इसमें पुदीना होता है, जो बालों के रूखेपन को कम करने में सहयो करता है बालों की रूसी और उनका बेजान होकर तूटना या जहनना कम होता है जिससे बाल नेचुरल रूप से बढ़ते हैं ये एरिटेबल बाल सिंड्रोम जो बड़ी आथ को प्रभावित करता है जिसकी वज़े से पेकदर, दस्ट और कबजी की प्रॉब्लम होती है ऐसे में इसका सेवन लाबकारी होता है इसमें लॉंग का तेल होता है जिसमें एंटी अक्सिडेंट गुण होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को बैतर मनाते हैं इसके सेवन से भूख बढ़ती है और आमासा की रस के लिए ठीक रहती है आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में अगर वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें